हलो दोस्तों जोहार और एक नियू ब्लोक में आप सुभूंका स्वागत है दोस्तों तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं हम आसा करते हैं कि आप लोग भी स्वस्त और बढ़िये होंगे दोस्तों और हम भी अच्छे ही हैं दोस्तों तो दोस्तों अभी सुबह हो गई है अभी ख तो आज मैं निकाली और उसी से मैं खाना पका रही हूं और बहुत अच्छा से खॉल रहा है दोस्तों अभी एक ही सिर्पिल में लकड़ी डाली हूं आप लोग देखिए सहारा के लिए मैं डाली हूं लकड़ी और उधर में ग्वेंठा का दिखिए बहुत अच्छा से एकदम आग दिखे दे रहा है दोस्तों और मेरा खाना भी बहुत अच्छी तरह से डबक रहा है आप लोग देख लिए और बाबू और मेरे हस्बेंड जी अभी घूमने के लि लग रहा है दोस्तों देखिए आप लोग भी अपने घर आंगन में फूल लगाए और सुबा का नजारा देखिए देखिए बहुत ही सुन्दर लग रहा है दोस्तों देखिए सुबा उठके दिल खुश हो जाता है दोस्तों सुरज भी एकदम उगहे गया है लेकिन थोड़ा सा आज धूप अतना अच्छा से नहीं आ रहा है दोस्तों और कुट्टा को भी यहाँ पर बांध लिए है और यहाँ पर कितली दिखिए दोस्तों दिवाल में बैठी है बहुत ही सुन्दर प्यारा लग रहा है दोस्तों क्यां तो दोस्तों आप लोग वीडियो में बने रहें दोस्तों कल मेरे हस्बेंड जी मिथी साग लाए हैं तो मैं आज मैं मिथी साग पकाऊंगी दोस्तों आप लोग देख लीजी इधर में बहुत ही सुन। ताजा ताजा लग रहा है दोस्तों देखिए कल लाए हैं और इसके साथ में दो चार आलू मिलाओंगी दोस्तों तो मैं इसको अभी में फटा फट बनाती हूं और सब्जी पका लूँगी दोस्तों कहें कि धर चावल भी मेरा डबक रहा है अच्छी तरह से अभी उसको बंज लेती हूं उसके बाद में इधर साग को जड़ जड़ी काट लेती हूं काट ही रही हूं दोस्तों अधर आलू को दालती है आले को अलो फ्रबों से भूजा जाएगा तो साग धर पका आजाएगा तो चुल्हा में पकाने के लिए मजा लगता है दस्तों घर का याद आ जाता है ऐसे पकाते हैं कम से कम घर से दूर रहके भी लकडी का चुल्हा में पकाने का मौका मिल रहा है अच्छा लगता है लकडी खोजने के लिए मेहनत करना पड़ता है दोस्तों यहाँ पर हम लोग का जंगल जाड नहीं है लेकिन किसी तरह से जुगार तो करते ही है दीखे दोस्तों मेरे हस्मेंट जी गोबर गड़ा को और थोड़ा सा बढ़ा कर रहे हैं थोड़ा सा चोटा था और अभी मैं चुनी हूँ उगोबर से तो पुरा भर गया था ना तो भर गया तो उधर में थोड़ा सा बढ़ा के फिर कोड रहे हैं और उधर बाबु भी उठ गया है बाबु ओ ओ ओ ओ यह बलके खेल रहे हैं दोस्तों मैं सुनी हो आज में दिखा रही हूँ अभी तक हम लोग भी कुछ काम तो किया नहीं है खाना सब तो पक ही गया है थड़ा सा हमको जैसे ही आवाज सुने दोस्तों तो आवाज दे रहे हैं गुड वार्निंग बेटा गया है मेरा बेटा जी अपने मन से खेल रहे थे लेकिन अभी हमको देखें हैं अगर मैं छोड़के जाओंगी ना तो ये रोने लगेंगे दोस्तों बेटा मैं आ रही हूं ना सब्जी चला के आ रही हूं बेटा ठीक ना तो खीलू खीलू करो उठ गया ना बेटा हैं आच ठीक मज़ा लगा सोने के लिए सुबह जल्दी उठता है ना आड़ाए बजी ही आड़ाए तीन बजी उठ जाते हो और हमको पर ली दोस्तों हम लोग का खाना पग गया है दीखें कितना हेल्दी एंड टेस्टी है आज कितना बहुत ही अच्छा है दोस्तों दीखें खाने में कितना टेस्टी लगेगा दोस्तों अब हम लोग कहने के लिए जाते हैं अदर बाबु खेल रहा है बाबु को भी आज कि लाएंगे दोस्तों मेरा हस्पेंट जी बरतंद हो दिये जाड़ू पोचा लगाऊंगी भी में फटा फट किचन सबको साप सफ़य करती हूं दोस्तों इसर बाबु खेल रहे हैं अब मेरा हस्पेंट जी बरतंदों के अंदर कर दिये हैं तो अभी में फटा फट अपना काम कर लेती हूं दोस्तों सब बरतंदर किये अच्छा ठीक है था देखिए दोस्तों अभी का मौसम कैसे दिख रहा है अभी पी तीन सबुन बज़ रहा है दोस्तों लेकिन दिखें मौसम कैसे ही दिख दे रहा है अतना बड़ीयां से दूप नहीं आ रहा है है दोस्तों जिसके काल्वन हम लोग आज नहा नहीं पाए तो मैं नहाई बाबु नहा लिये अपने पपा जए नहा लिये बस मैं ही नहाई हूं दोस्तों हो क्या बूलु हो अब हम को डिली डिली नहाना भी अच्छे बात नहीं है जब भी मैं नहाती होको दोस्तों mitä नहीं है तो आज नहीं नहीं लेट भी हो रहा था तो मैं när नहीं नहीं थो तो ठीक है दोस्तो आज कली त्थ है आगा विडियोव पसंद होगा तो आप लोग जरूर्लाइए कमेंट और सिस्क्राइब किजिए ठीक है,D moi